नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सबका आज के और एक शानदार वीडियो में। दोस्तों, हम में से जो ज़्यादातर लोग हैं वो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, यानी कि हमारी जो इनकम है वो हर महीने 20-25 हज़ार से 50-60 हज़ार तक का वेरी करता है। हम में से कुछ लोगों का इससे कम भी हो सकता है, कुछ लोगों का इससे ज़्यादा भी हो सकता है। दोस्तों, अगर आप अपने फ्यूचर को सेव करना चाहते हैं, अपनी फैमिली की, अपने बच्चों के फ्यूचर को सेव करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए डेडिकेटेड है दोस्तों। दोस्तों, हम जिस तरह के लाइफ जीते हैं, हम हमेशा ये कोशिश करते हैं कि हमारे बच्चों को उस तरह के लाइफ ना मिले। हर पेरेंट्स, हर माँ बाप यही कोशिश करते हैं कि उनके बच्चों को उनसे बेहतर लाइफस्टाइल मिले। तो दोस्तों, इसी के चलते हम आपके लिए लेकर आए हैं State Bank of India SBI का एक ऐसा फंड जहां पे कि आप एक बार में अगर 50,000 डिपॉजिट करते हैं तो लॉन्ग टर्म में आप 1 करोड़ रुपए का आपको फायदा मिल सकता है। उस पैसे को विड्रॉ करके आप अपने बच्चों के लिए सेव कर सकते हैं, आप अपने बच्चों को दे सकते हैं और उनका फ्यूचर सिक्योर कर सकते हैं दोस्तों। तो बिना देरी के दोस्तों, आज चलिए हम बात करते हैं कि वो कौन सा फंड है जहां पे भी आप सिर्फ पचास हजार रुपये इन्वेस्ट करके 1 करोड़ का लाभ ले सकते हैं। इससे पहले कि दोस्तों हम ये वीडियो शुरू करें, हम आपको एक बात जरूर बताना चाहेंगे कि ये जो वीडियो है ये सिर्फ मैरिड लोगों के लिए नहीं है, ये उन सभी के लिए है जो कि अपना फ्यूचर को सेव करना चाहते हैं, जो बैचलर हैं या फिर जो मैरिड हैं, जो मैरिज यानी कि शादी के लिए प्लान कर रहे हैं, उन सभी के लिए ये वीडियो एप्लीकेबल है दोस्तों। अगर आप ओल्ड एज हैं तो उन आपके लिए भी ये वीडियो अवेलेबल है, आपके लिए भी ये वीडियो दोस्तों एप्लीकेबल है। आप ये वीडियो को अपने परिवार में, अपने रिश्तेदार में, दूसरों को दिखा के इस स्कीम का लाभ ले सकते हैं। इससे पहले कि दोस्तों हम ये कैलकुलेशन शुरू करें, हम आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें, ताकि वो भी उनके बच्चों का लाइफ सिक्योर कर सकें।
दोस्तों हम आ गए हैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों हमने SBI का ये फंड खोल दिया है। इसका नाम है दोस्तों SBI Contra direct plan growth. दोस्तों यहाँ पे जो भी आप इस फंड में पैसा डालते हैं, SBI यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपके डाले हुए पैसे को जो कंस्ट्रक्शन कंपनी है उन उन पे डालती है। दोस्तों आपको पता है कि जो कंस्ट्रक्शन है वो कितना ज़्यादा हाइप पे है। आप कहीं पे भी देखें हर तरफ गवर्नमेंट का कंस्ट्रक्शन चलता रहता है, तो वहाँ पे पैसा लगाती है। इसका जितना भी दोस्तों आपका लाभ होता है कुछ SBI बैंक अपने पास रखती है और बाकी का पैसा आपको दे देती है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो SBI Contra direct plan growth है, हम आपको दिखाते हैं। पिछले एक महीने की बात करें तो इसका जो रिटर्न है दोस्तों 0.97% का रिटर्न रहा है।
पिछले छः महीने में इसका रिटर्न 19.57 परसेंट का रहा है। इतना रिटर्न दोस्तों बैंक को आपको दोस्तों एक साल की एफडी में भी नहीं मिलती। एक साल की एफडी में बैंक आपको सिर्फ 6 से 7 प्रतिशत देता है। ये उसका लगभग तीन गुना सिर्फ छः महीने में दे रहा है। बात करें एक साल की तो यहाँ पे पिछले एक साल में इसका रिटर्न 26.22 परसेंट रहा है दोस्तों। पिछले तीन साल की बात करें तो 37.23, कितना ज़्यादा रिटर्न है दोस्तों, आप देख सकते हैं। पिछले पाँच साल की बात करें तो 19.69 परसेंट का इसका एवरेज रेट ऑफ रिटर्न रहा है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ से हमें एक बात तो पता चलता है कि अगर हम यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे SBI Contra direct plan growth में तो सालाना ऑन एन एवरेज हमको 20 प्रतिशत के आसपास तो मिल ही जाएगा। अब इस यहाँ पे दो, दोस्तों एक बार देख लेते हैं कि लोगों ने यहाँ पे क्या इन्वेस्ट किया है या फिर नहीं किया है। यहाँ पे दोस्तों देखिए इसको फाइव स्टार का रेटिंग भी मिला हुआ है, मतलब लोग इसको अच्छा पसंद करते हैं। अब लोगों ने यहाँ पे तेरह हज़ार चार सौ साठ करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट किया है। अब क्योंकि इतना ज़्यादा पैसा लोगों में इन्वेस्ट किया है इसमें और इसको फाइव स्टार का रेटिंग भी मिला है, मतलब ये एक अच्छा फंड माना जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आप जो इन्वेस्टमेंट करेंगे दो तरह से कर सकते हैं। पहले हर महीने कुछ कुछ पैसा डाल के, यानी कि हर महीने इसका मंथली एसआईपी बोलेंगे। इसका जो मिनिमम वैल्यू है दोस्तों आप पाँच सौ रुपये, हर महीने सिर्फ पाँच सौ रुपये आप यहाँ पे डाल के ये एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। बात करें लमसम की, यानी कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट भी, तो यहाँ पे कम से कम आपको पाँच हज़ार रुपये डालना होगा, यानी कि आप पाँच हज़ार रुपये डालेंगे और लॉन्ग टर्म के लिए इसको छोड़ देंगे, या फिर हर महीने सिर्फ पाँच पाँच सौ रुपये, पाँच पाँच सौ रुपये डाल के आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करेंगे। दोनों केस को हम बारी बारी करके देखेंगे दोस्तों कि कौन से में आप किस तरह से आप इसका लाभ ले सकते हैं दोस्तों। तो चलिए एक बार हम चलते हैं इसके कैलकुलेटर पे और यहाँ पे समझते हैं कि आप कितना पैसा डिपॉजिट करने से आपको 1 करोड़ रुपए मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हम ग्रो का एस यहाँ पे लमसम कैलकुलेटर पे आ गए हैं। तो लमसम कैलकुलेटर यहाँ पे एसआईपी भी कैलकुलेटर है, हम दोनों को बारी बारी कैसे समझेंगे। तो पहले आते हैं दोस्तों लमसम कैलकुलेटर पे। अब मान लीजिए दोस्तों आप यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ डालते हैं, यानी कि जब भी आप मैरिज का प्लानिंग कर रहे हैं या फिर आपका बेबी का प्लानिंग कर रहे हैं, तब आप यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट कर देते हैं। सालाना हम ये पकड़ के चलते हैं कि हमें बीस प्रतिशत का रिटर्न मिलता है। हो सकता है कि बीस से थोड़ा ज़्यादा हो या फिर थोड़ा कम भी हो, हम यहाँ पे एवरेज लेके चल रहे हैं। दस साल के बाद ये पैसा आपका पचास हज़ार रुपये बढ़ के हो जाएगा दोस्तों तीन लाख रुपए। बीस साल के बाद दोस्तों ये बढ़ के हो जाएगा ये दोस्तों nineteen lakh sixteen thousand eight hundred eighty rupees.
और दोस्तों 30 साल में ये बढ़ के हो जाएगा, देखिए दोस्तों, एक करोड़ अठारह लाख अड़सठ हज़ार आठ सौ सोलह रुपये। तो यहाँ पे आप पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके अपने बच्चों के लिए 1 करोड़ रुपए का गिफ्ट आप उन्हें दे सकते हैं जब उनकी उम्र 30 हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों एक बार SIP की, यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान की। यहाँ पे दोस्तों हर महीने हम मान के चलते हैं आप सिर्फ पाँच सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट करते हैं, सिर्फ पाँच सौ रुपये हर महीने, इतना हर कोई कर सकता है दोस्तों। अब इसी को अगर आप 30 साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पे भी आपको एक करोड़ सोलह लाख अस्सी हज़ार चार सौ एक रुपये का आपको बेनिफिट मिल जाता है दोस्तों। तो आप जिस तक को ठीक लगे, आप जिस तरह से चाहें तो उस तरह का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको एक साथ पचास हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करना चाहिए तो एक साथ पचास हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करके आपको 1 करोड़ रुपए अपने बच्चों के लिए सेव कर सकते हैं, या फिर हर महीने सिर्फ पाँच सौ रुपये इन्वेस्टमेंट करके भी आप 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा अपने बच्चों के लिए सेव कर सकते हैं। अब दोस्तों आपके दिमाग में ये क्वेश्चन जरूर आएगा कि इसमें से तो टैक्स कट जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें से जितना भी पैसा मिलेगा आपको टैक्स, ये टैक्सेबल है, इसमें से आपका टैक्स घटेगा। पर इसको अगर हम राउंड ऑफ कर दें तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका टैक्स आएगा, मान लीजिए ये जो टैक्स सब कट के आपको लगभग 1 करोड़ रुपए मिल जाएगा दोस्तों, क्योंकि हमने जो कैलकुलेशन किया है ये 20% का लेके किया है, इससे थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, फिर भी दोस्तों लगभग आपको 1 करोड़ रुपए मिल जाएगा। इस तरह से दोस्तों आप अपने बच्चों का फ्यूचर को पूरा सिक्योर कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आप दो SIP करते हैं तो एक अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए और एक अपने रिटायरमेंट के प्लानिंग के लिए भी कर सकते हैं दोस्तों। तो आशा करता हूँ ये छोटा सा प्लान, ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।